हेलो गुरुजी, गुल्लू बोल रहा हूँ, टैक्सी ड्राइवर। हाँ हाँ, मुझे पता चल गया वो हरामखोर बंटी कहाँ है। आप फटाफट ब्राइटन रेलवे स्टेशन पर पहुंच जाओ और सुनिए, मेरी टैक्सी लेते आना प्लीज। हाँ, कौन मालिक बोल रहे हैं? साले तेरी टैक्सी मिल गई, तू ब्राइटन स्टेशन पर पहुंच, अपनी टैक्सी ले फटाफट, फूट यहाँ से। एक बार तेरी टैक्सी दे दूं ना, उसके बाद तेरी गुलामी हमेशा हमेशा के लिए बंद, तेरी माँ का नाका।
रुक, अब कहाँ जाएगी? हाँ? कहाँ भाग रही है? मरने का नाटक करती है और हमको बेवकूफ बनाती है। हाँ? अपने पति को मारा तूने और इल्जाम हम पर लगा।
मैंने किसी का खून नहीं किया।
अच्छा, तो क्या वो खून मैंने किया? हाँ, झूठ बोलती है साली। अगर तूने वो खून नहीं किया तो उसने भागी क्यों थिएटर से?
मैं तुम्हें अपने बारे में सच्चाई बताने आई थी।
कौन सा सच बताने आई थी?
मेरा नाम मुन्नी नहीं है।
वो तो मैं भी जानता तेरा नाम मुन्नी नहीं है। तेरा नाम तो,
मेरा नाम निशा भी नहीं है और ना ही विक्रम चौहान मेरा पति है।
तो उस दिन जलकर मरा कौन?
निशा चौहान, विक्रम चौहान की असली पत्नी।
झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ बोलती जा रही है, शर्म नहीं आती? जिस दिन से मिली है उस दिन से झूठ पे झूठ बोलती जा रही है। शक्ल देखो कितनी भोली है, लेकिन अंदर से लोमड़ी है। अरे गलती तो मेरी है जो मैं तुम्हें अपनी जिंदगी में लिया और तुमसे प्यार कर बैठा। कोसता हूँ अपने आप को कि क्यों मैं तुमसे मिला, क्यों मैं तुमसे प्यार कर बैठा।
बंटी प्लीज मेरा यकीन करो, मैं सच बोल रही हूँ।
और कितना झूठ बोलेगी और क्या क्या सच सुनूं तुम्हारा।
तुम्हें सुनना ही होगा और उसके बाद तुम जो करना चाहते हो कर लो। मेरा नाम अदिति है, अदिति देसाई। जो आदमी मुझे काम के लालच में यहाँ लाया, उसके इरादे गलत निकले। जिस दिन उसकी बुरी नजर मुझ पे पड़ी, मैं वहां से भाग निकली, लेकिन मेरा पासपोर्ट वहीं पे रह गया। ये तो मेरी खुशनसीबी है कि मुझे मेरी दोस्त शीतल मिल गई, जो एक डांस क्लब में काम कर रही थी। उसने मुझे उसी डांस क्लब में काम दिलवाया और वहां नाचकर मैंने अपना गुजारा कर लिया। तब एक दिन वहां पुलिस पहुंच गई और इससे पहले कि वो मुझसे मेरा पासपोर्ट मांगे और कुछ सवाल पूछने लगे, मैं डर के मारे वहां से भाग गई। लेकिन पुलिस ने मेरा पीछा किया। उसी वक्त एक गाड़ी मेरे सामने रुकी। जिस आदमी ने मुझे पुलिस से बचाया वही विक्रम चौहान था।
Get in. मैं चाहता हूं कि तुम कुछ दिनों तक मेरी पत्नी बनने का नाटक करो और तुम वही करोगी जो मैं चाहता हूं। घबराओ मत, मैं तुम्हें छूऊंगा नहीं। और मेरा काम खत्म होते ही मैं तुम्हें एक नया पासपोर्ट और 25 लाख रुपए दे दूंगा, जिससे तुम खुशी खुशी इंडिया जा सकती हो।
और अगर मैंने इनकार कर दिया तो?
<laughs> फिर तुम्हें पुलिस से भी कोई नहीं बचा सकता। है कोई?
मेरे पास और कोई चारा ही नहीं था। मैंने सोचा मुझे अपना पासपोर्ट और बहुत सारे पैसे मिल जाएंगे तो मैं वापस इंडिया चली जाऊंगी अपने माँ बाप के पास, और मैंने उसे हाँ कर दी। उस रात जब मैं तुमसे मिली तब विक्रम भी वहां मौजूद था। हम दोनों डॉक्टर का इंतजार कर रहे थे ताकि उनके सामने मैं खुदकुशी का नाटक करके ये साबित कर लूं कि मैं, यानी कि विक्रम की बीवी की दिमागी हालत ठीक नहीं थी। लेकिन उससे पहले तुम्हारी गाड़ी वहां पहुंची। जब डॉक्टर आए तो मैंने उनके सामने मरने का नाटक किया, लेकिन तुमने मुझे बचा लिया। और फिर तुमने मुझे अपने नाटक में काम करने के लिए पूछा। मैंने तुम्हें अपना नाम मुन्नी बताया और कुछ झूठ मूठ की कहानी सुना दी। उस रात जब बाबला ने किसी को मेरे साथ बात करते हुए सुना, वो विक्रम ही था। उसने मुझसे कहा कि मैं तुम लोगों के सामने ऐसी हरकतें करूं जिससे ये लगे कि मुझ में सुइसाइडल टेंडेंसीज है, ताकि तुम्हारी गवाही के द्वारा डॉक्टर के सामने ये साबित हो जाए कि मैं पागल हूं। उसके बाद जो कुछ भी हुआ प्लान के मुताबिक ही था। मैं वादा करती हूँ कि मैं मर जाऊंगी।
काम पूरा हो गया और जैसा कि मैंने तुमसे वादा किया था, ये रहे बाकी के पैसे। आज के बाद ना तुम मुझे जानती हो और ना मैं तुम्हें। Good luck.
Thank you. जब मैं वहां से निकली तो मुझे याद आया कि मैं अपना पासपोर्ट अंदर ही छोड़ आई थी। मैं उसे लेने वापस गई तो मैंने देखा कि विक्रम चौहान एक लड़की को घर के अंदर ले जा रहा था जो बिल्कुल होश में नहीं थी, और वो और कोई नहीं, उसकी असली पत्नी निशा चौहान ही थी। रुक जाओ, मैं तुम्हें ऐसा नहीं करने दूंगी।
तू यहां क्या कर रही है?
मैं तुम्हें जान से मार दूंगी, लेकिन ऐसा नहीं करने दूंगी।
साली तू रोकेगी मुझे? मेरी बरसों की मेहनत पर पानी फेरेगी? हाँ? मेरा प्लान चौपट करेगी?
विक्रम छोड़ो मुझे।
हाँ?
निशा, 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 वो तुम्हें मार डालेगा। निशा भाग जाओ, निशा भागो, ये तुम्हें मार डालेगा। निशा दरवाजा बंद करो। विक्रम छोड़ो मुझे।
चल चल साली।
निशा दरवाजा बंद रखो। विक्रम छोड़ो मुझे। निशा भाग जाओ। विक्रम,
पहले उसे जिंदा जलाऊंगा, बाद में तेरी बारी। निशा, दरवाजा खोलो। निशा, निशा, दरवाजा खोलो। निशा सुनो, दरवाजा खोलो, मैं कहता हूं। निशा।
उसके बाद उस हैवान ने अपनी पत्नी को जिंदा जला दिया, लेकिन मैं कैसे भी अपनी जान बचा के वहां से भाग गई। मैंने तुमसे कई बार मिलने की और सच्चाई बताने की कोशिश की, लेकिन किसी ना किसी वजह से मैं तुम तक पहुंच नहीं पाई।
देखो, अगर मैं मान भी लूं कि तुमने जो कुछ भी कहा वो सच है, लेकिन तुमने विक्रम को क्यों मारा?
बंटी, मैंने विक्रम को नहीं मारा।
ए बंटी, इसको छोड़ना नहीं। मैंने कमिश्नर साहब को फोन कर दिया है, वो आ रहा है इसको पकड़ने के लिए।
ये क्या किया तुमने? बंटी, बंटी वो मुझे मार डालेगा।
नहीं, वो तेरे को नहीं मारेगा, वो तेरी आरती उतारेगा। तेरे पापा आ रहे हैं, पापी।
बकवास बंद करो। तुम लोगों ने उसे यहाँ बुलाकर बहुत बड़ी गलती की, क्योंकि
क्या क्योंकि
उसी ने विक्रम का खून किया है।
मेरी टैक्सी।
निकल बाहर, बाहर निकल साला।
अरे तनेजा साहब कहाँ ले आए?
अबे चुप, ये साला मेरी टांगे तोड़ने के लिए इंडिया से गुंडे लेके आया है। क्या नहीं नहीं नहीं, या तो मेरे अस्पताल का खर्चा चुकता कर, या फिर उस गुंडे को मेरे सामने पेश कर।
मत दबाइए।
कहाँ?
पहचानना क्या है, छठी मंजिल पे अकेला हूँ, आओ ना।
कहाँ? ऊपर ऊपर
ऊपर चल।
कहाँ ले जा रहा है भाई?
मेरी टांगे।
उस दिन जब मैं तुम लोगों से मिलने थिएटर आई थी, तब विक्रम भी वहां मौजूद था।
निशा की मौत की तुम इकलौती गवाह हो, मैं तुम्हें जिंदा नहीं देख सकता।
विक्रम!
उसने विक्रम पे गोली चलाई और वो जख्मी हालत में भागते हुए आप लोगों के पास आ पहुंचा।
मैं उस खून की अकेली गवाह थी। उसने मुझे भी मारने की कोशिश की, लेकिन किसी तरह मैं अपनी जान बचाकर वहां से भाग निकली। उसने ये भी पता कर लिया कि मैं कहाँ रहती हूँ। मैं तुम लोगों के पास भी नहीं आ सकती थी मदद मांगने। उसने तुम्हें भी खून के इल्जाम में फंसा लिया था। तब मैंने अपनी दोस्त शीतल की मदद ली टिकट खरीदने के लिए, इससे पहले कि वो मुझे जान से मार दे, मैं इंडिया वापस चली जाऊं।
अच्छा वो सब ठीक है, लेकिन मेरी एक बात समझ में नहीं आती कि पुलिस कमिश्नर विक्रम चौहान का खून क्यों करेगा?
बंटी, ये मैं भी नहीं जानती क्यों।
मैं बताता हूं, क्योंकि निशा मेरी इकलौती बहन थी। माँ बाप के मरने के बाद मैंने उसे अपनी बच्ची की तरह पाला था। एक दिन उसने मुझसे कहा कि वो एक लड़के से प्यार करती है, उसे शादी करना चाहती है। उस लड़के का नाम था विक्रम चौहान। मैंने कभी अपनी बहन की बाट नहीं टाली और मैंने उनकी शादी करा दी। शादी के कुछ महीनों बाद मेरी बहन की दिमागी हालत बिगड़ने लगी। तो फिर एक दिन मुझे पता चला कि उसने अपने आप को जलाकर मार डाला। जब पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आई तब उसके खून में ड्रग्स पाया गया। जब मैंने तहकीकात शुरू की तो ये बात सामने आई कि मेरी बहन की दौलत पाने के लिए विक्रम उसे ड्रग्स का इंजेक्शन देता था। इसी वजह से मेरी बहन ड्रग्स की आदी हो गई थी। इससे पहले भी विक्रम की शादी हो चुकी थी। उसने मेरी बहन का खून सिर्फ उसकी दौलत पाने के लिए किया था। जब मैंने विक्रम से बात की,
हो सकता है जो तुम बोल रहे हो वो सच हो। अब दौलत तो मेरी हो ही चुकी है, फिर मुझे मारकर अपने आप को सूली पर चढ़ाकर अपने बच्चों को अनाथ करना चाहते हो क्या?
उस पल से मैं उसकी तलाश कर रहा था। उस दिन जब मैं थिएटर पर आया तब मैंने उसे देखा। मेरी तकदीर अच्छी थी कि आप लोगों ने अनजाने में उसकी लाश को एयर कंडीशनिंग डक्ट में रखा, जहां से वो सरकती हुई स्टेज पर आ गिरी। मैं इस लड़की को नहीं छोड़ूंगा जिसने मेरी बहन के कत्ल में विक्रम का साथ दिया था, तो तुम दोनों को भी नहीं जिसके खून के गवाह बनोगे।
एक मिनट टाइम प्लीज, एक मिनट, एक मिनट। मैं आपकी जज्बात की बड़ी कदर करता हूँ। ये लड़की कुछ अपनी सफाई में कुछ कहना चाहती है। बोलना, गूंगी है क्या? बोलना, बंदूक है उसके हाथ में। बोलना भी, हू क्या कर रही है? बोल।
थक गया।
किधर गए साले बंटी बाबला?
भाई कहाँ लेकर आए तुम यार?
कहाँ है वो?
मैंने उनको ऊपर जाते हुए देखा था।
पंछी बनकर हवा में उड़ गया क्या वो?
अब मुझे क्या मालूम?
काम करो, तुम लोग यहाँ पर रुको, मैं उसकी टांग तोड़ कर आता हूँ। वो यहाँ से निकले तो उसको पकड़ लेना। चल चल चल।
अरे मेरा क्या होगा?
मर जा तू।
मैं हूँ ना।
अरे तू क्या है यार? हट जा, हट जा। मैं हूँ ना।
बाबला, पूरे बंटिया।
गुरु!
हाँ?
चल।
कितने सौ साल पुरानी होगी?
यही शेर खान है।
Yes boss. लेकिन उसके हाथ में ना बैग है ना पैसा है।
अरे चेक या डिमांड ड्राफ्ट लाया होगा, जाके पूछो उसे। जाओ।
Yes boss.
क्या पता इसका कोई भरोसा नहीं है, क्या पता कैसे कभी गिर सकते हैं।
डिमांड ड्राफ्ट है।
क्या?
पैसा पैसा
पैसा पैसा? ये तेरे बाप की बिल्डिंग है, पैसा मांग रहा है?
माल का पैसा। पुड़िया पुड़िया पुड़िया।
अरे खिसक गया है क्या बाबले? पुड़िया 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 है, पगला गया लगता है।
आप शेर खान हैं?
है?
नहीं नहीं, आप बिल्कुल चिंता मत कीजिए। बताइए ना, आप ही शेर खान है ना?
नहीं, मैं उसका ससुर हूँ, ससुर।
ओ my God, हमें आपके दामाद से मिलना है। आपका दामाद कहाँ है?
मर गया।
कब?
अभी अभी एक मिनट पहले मर गया।
कैसे?
चॉकलेट खा के। अरे क्यों मेरा सर खाते हो यार तुम लोग? कौन हो भाई?
बंटी तो मिला नहीं, ये अजीब लोग कौन है?
बॉस, इन्हीं को मालूम होगा बंटी कहाँ है। यही तो मेरे बॉस है।
गुल्लू, मुझे इन लोगों ने बचाओ गुल्लू।
बॉस, ये सब उसको बॉस बोल रहे हैं, यानी कि ये सब खुफिया पुलिस है। इन्हीं ने शेर खान को पकड़ा है।
यहाँ कैसे Champak भाई?
पकड़ो साले को, पकड़ो उसे, पकड़ो पकड़ो।
बॉस, हमको चारों तरफ से पुलिस ने घेर लिया है बॉस।
अरे ये रहा, ये रहा, ये रहा बंटी।
मुझे बचा लो बॉस। सेठ जी, बंटी। बॉस, यहाँ तो सब खुफिया ही खुफिया है।
खुफिया?
ये गोली कहाँ मारी?
What are those men doing on the tower?
ये इधर मैं हूँ, इधर मत तोड़। अरे तू इधर से कहाँ से निकल रहा है? अबे गिर जाएगा, बहुत ऊंचा है।
Look at those crazy people.
They're gonna die.
धक्का मत दे।
अरे मेरे पैर से तो पैर हटाओ, हटाओ ना पैर को।
How did they get up there? Now don't panic, don't panic. Only two people at a time. Don't all of you grab hold of it. Now don't panic, you idiots!
ऊपर जाओ, जल्दी चलो। Boss, I love you.
Oh God, the arm's going out of control!
Move back, move back! The arm's gonna break!
Move back, move back!
आ बंटी, मुंह खोलो जरा। Very good.
कैसे हैं सर?
जो कुछ भी हुआ उसके लिए मैं माफी चाहता हूँ। ये रहे आपके पासपोर्ट्स।
धन्यवाद।
जब भी ठीक हो जाए तो आप लोग जा सकते हैं।
हाँ।
मिलेंगे कभी दुनिया के किसी कोने में।
कोने में मिलेंगे, खाट पे नहीं। Thank you.
Cause this spot's the hottest spot up on this block. All my people just be rolling up on this spot. Cause this spot's the hottest spot up on this block.
आते आते जाते जाते खोए खोए जाके जाके थके थके हारे हारे दौड़े दौड़े सारे सारे पीछे पीछे आगे आगे गिरे पड़े भागे भागे भाग भागम भाग। देखी जो तेरी ये अदा दीवाने हो गए फिदा। You may believe or not I know, मेरी ही बाहों में कभी शर्माएगी कभी घबराएगी कभी तो आएगी।
ओ ओ ओ ऐसे भी ना इतराना, ओ ओ ओ जल ना जाए परवाना हो, ओ ओ I'm like your shadow baby, oh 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 you cannot drive me away. जा जा के जाएगी कहाँ, आ आ के आएगी यहाँ। Your love's my only destiny and this will never change. कभी शर्माएगी, कभी घबराएगी, कभी तो आएगी।
All my people just be rolling up on this spot. 'Cause this spot's the hottest spot up on this block.
ओ ओ ओ तेरी ही धुन में कैसे ओ ओ ओ रहते हैं बहके बहके, ओ ओ ओ you know I love you baby, oh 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 I never lie, don't fake it. रास्ते पे दिल बिछा दिया, धड़कन से है सजा दिया, पाएंगे तुझको साथिया, my love for you will win. कभी शर्माएगी, कभी घबराएगी, कभी तो आएगी। आते आते जाते जाते खोए खोए जागे जागे थके थके हारे हारे दौड़े दौड़े सारे सारे पीछे पीछे आगे आगे गिरे पड़े भागे भागे भाग भागम भाग।
Catch me if you can, catch me if you can. Catch me if you can, catch me if you can.